हाई फ्रेंज मैं हूँ चैताली आप सबको मेरे चैनल पे स्वागत है ये है हिविस्कस की फ्लावर मेरे गाड़न में बहुत सारे फ्लावर्स खिलते हैं और वो मैं भगवान जी को चड़ाती हूँ मेरे घर में जो मंदीर है वही मंदीर में तो आज की वीडियो में मैं पुजा करती हूँ कहा पर करती हूँ ये है मेरे घर का मंदीर जहां पर मैं रोज पुजा पट करती हूँ सबी हिंदू धर में एक मंदीर बनाते हैं छोटा हो या बड़ा अपना घड़ हो या किराय के मकान हो सबी हिंदू भगवान जी के स्रध्धा करते हैं और मैं इहां पर मेरे भगवान जी को रोज दो पहर पूजान पाट करती हूँ और मेरे बच्चे भी मेरे साथ साथ ये पूजान पाट सीख गई है मुझे बहुत अच्छे लगते हैं वो दोनों जब पूजा पाट करती हैं बहुत अच्छे लगते हैं मेरे घर में हर साल सरस्वति पूजा, लेक्षमी पूजा, गनीश पूजा और वाल गनीश जी की जनमस्टिमी पूजा बरी धोमदाम से मनाय जाते हैं हम तब सारे केस्ट को और neighbors जे होते हैं वो सबको invite करते हैं वो सब आते हैं एक साथ मिल कर ये पूजन करते हैं भगवान जी को प्रशाद चरा जाते हैं भोग चराय जाते हैं बाद में वो भोग हम सब बात के मेल जूर कर खाते हैं मेरे घर की गोपाल जी दो गोपाल जी है और जो लोग मेरे पहले की वीडियो देख चुके है वहाँ पर मेरे भगवान जी की जनवाष्टमी पूजा और गनिश पूजा की वीडियो डाल रखी है वो देखेंगे तो बहुत अच्छे लगेंगे कि हम लोग कैसे इंजॉय करते हैं यह देखिए मेरे तुलसी मंच जहाँ पर मैं रोज पूजा पात करती हूँ और यह है मेरे इस दिशा जहाँ पर सूरज रोज उठते है और यह देखिए मैंने तोरन बनाई है और एक कार्टेन देदी है जो रात को मैं इस कार्टेन को लगा दिती हूँ भगवान जी सो जाते है और सुबह को मैं यह कार्टेन खोल देती हूँ फिर से पूजा स्टार्ट करती हूँ और यह है आलपना जो मैंने मेरे हाथों से ही दी है सरसती पूजा में कैसे लग रही है फ्रेंड्स हमारे भारत में अभी बहुती कठिन परिसिती चल रहे है कोवीड-19 के बज़े से ये कोवीड-19 की वायरास चाहरो तरफ फैल गए है हम सब मिलकर एक साथ अगर भगवान जी से प्रे करेंगे तो भगवान जी जरूर हमारे सब की बाते सुनेंग इस परिसिती से हम सब को निकाल लेंगे ये मेरे मन से मानना है तो चलिए प्लीज हम सब लोग एक साथ मिलकर हाथ जोर के भगवान जी से प्रे करते है कि ये करूना भारास हमारे यहां से दूर भाग जाए हम सब सुस्त रहे ये है हमारे छोटे सा रूम मंदीर होने से पहल और इसी रूम को कैसे धीरे धीरे मेरे ये घर की टेंपल बनाई गई है तो चलिए मैं दिखाती हूँ माल करते हैं इतने महनत के बाद ये मंदीर बन के तयार हुए है लेकिन भगवान जी जब तक इस मंदीर में ना बैटे वो मंदीर मंदीर नहीं लगता है देखिए मंदीर में अब भगवान जी को बिठाने के बाद ये मंदीर बहुत सुन्दर लग रहा है तो फ्रेंज आज के लिए बस इतना ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज मुझे लाइक और कॉमेंट्स कीजिएगा और जो लोग पहली बात दिख रहे हैं वो लोग प्लीज मुझे सब्सक्राइब कर लिजएगा तैंक यू